जै मातादी आद में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दुरगा शप्षति से कवच अर्गला और कीलग का पार्ट और कवच का पार्ट इस परकार है ओम चंडिका देवी को नमशकार है मारकंडे जी ने कहा पितामा जो इस संसार में परम गोपनिये तथा मनिश्यों की सब परकार से रक्षा करने वाला है और जो अब तक आपने दूसरे किसी के सामने प्रकट नहीं किया हो ऐसा कोई साधन मुझे बतलाईए ब्रह्मा जी बोले ब्रह्मन ऐसा साधन तो एक ही है देवी का कवच जो गोपनिये से परम गोपनिये पवित्र तथा समपूर प्रानियों का उपकार करने वाला है हम उने उसे श्रवण करो देवी की नौ मुर्थियां है जिन नभ दुर्गा कहते हैं उनके प्रथक प्रथक नाम बतलाये जाते हैं प्रथम का नाम शयल पुत्री है दूसरी दुर्गा का नाम ब्रहम चार्णी है तीस्ती सरूपा चंद घंटा के नाम से प्रसिद है चौती मुर्ती को कुश्मांडा कहते हैं पाचमी दुर्गा का नाम सकंद माता है देवी के छटे सरूप को कात्यानी कहते हैं सात्मा काल रात्री और आठमा सरूप महागौरी के नाम से प्रसिद है नमी दुर्गा का नाम सिद्धी दात्री है, ये सब नाम सरवग के महत्मा वेद भगवान के द्वारा ही परतिपादित हुए हैं, जो मनुश अगनी में चल रहा हो, रन भूमी में शत्रों से घीरा हो, बिसम संगटों में फस गया हो, इस परकार भय से आतू होकर जो भगवत देवी का समन किया है, उसका निश्चे ही अगुदय होता है, देविश्वरी जो तुम्हारा चिंतन करते हैं, उनकी तुमनी संधे ही रक्षा करती हो, चामुंडा देवी प्रेद पर आरूर होती है, वारही भैस पर सवारी करती है, एंद्री का वहान एरावत हाती है, पर आरूर इंद्री देवी ने स्वेत रूप धारन कर रखा है, व्रामी देवी हन्स पर बैठी होई है, और सब परकार के आभुचन से बिवोशित हैं, इस परकार से सभी माताएं, सब परकार की योग शुक्तियों से संबन है, इनके सिवा और भी बहुत सी देविया हैं जो अनेक परकार के आवशनों की सोभा से युक्त हैं तथ है नाना परकार के रतनों से सुशोभित हैं ये संपूर देमिया क्रोध में भरी हुई हैं और भक्तों की रक्षा के लिए रत पर बैठी लिखाई देती हैं दे शंख, चक्र, गदा, शक्ती, हल, और मुसल, खेटक, आदी, तोमर, पर्शू, दता, पाश, उंद, और तुशूल, एवं, उत्तम, शंख, धनुष, आदी, अस्त्र, शस्त्र अपने हाथों में धारन करती हैं तैत्यो के शरीकर नाश करना, भक्तों को अभयदान देना और देवताओं का कल्यान करना ये उनके शस्त धारन का उद्देश है महान रौदरूप, अत्यंत घोर पराकर्म, महान बल और महान उत्सह वाली देवी तो महान भय का नाश करने वाली हो तुम्हें मश्कार है पश्चिन दिशा में वारुने और वानवे कोन में मिर्क पर सवार करने वारी देवी मेरी रक्षा करें। मेरे मस्तक पर विराजमान होकर रक्षा करें। कुमारी दांतों की और चंडिका कंट पर देश की रक्षा करें। महा देवी दोनों स्तनों की और शोक विनाशनी देवी मन की रक्षा करें। अपनी दाड़ों के कारण भाएंकर दिखाई देवी देवी दोनों चर्णों की रक्षा करें। श्री देवी पैरों की उंगलियों में और दलवासनी पैरों की तालू में रहकर मेरी रक्षा करें। अपनी दाड़ों के कारण भाएंकर दिखाई देने वाली दिष्ट कराली देवी नकों की और उर्ध केशवली देवी केशों की रक्षा करें। अब्यदा देवी शरीर की समस्त संधियों में रक्षा करें। धर्म धारनी मेरे एहिंकार मन और पुद्धी की रक्षा करें। तथा विद्या की रक्षा करें इंतराणी आप मेरे गोत की रक्षा करें चंडी के तु मेरे पश्व की रक्षा करो महालक्षमी पुत्रों की रक्षा करें और भैवी पत्नी की रक्षा करें मेरे पत्की सुपता रमार की शेमकारी रक्षा करें राजा की दरवार में शालनी और पाप नाशनी हो, यदि अपनी शरीर का भला चाहते हो, तो मनुष बिना कवच के कहीं एक पग भी ना जाए, कवच का पाट करने से ही यात्रा करे, कवच की द्वारा सब और से सुरक्षित मनुष जहां जहां भी जाता है, वहाँ वहाँ उसे धन लाव होता है, त में उसकी पराज़े नहीं होती, तथा वह तीनों लोग में पूजिनी होता है, देवी का यह कवच देवताओं के लिए दुरलाव है, जो प्रतिदिन नियम पूरबक तीनों संधियाओं के समय शरद्धा के साथ इसका पाट करता है, उस देवी कला पराप्त होती है, तथा साप, बिच्चू और आदी के काटने से चड़ा हुआ जंगम विस, तथा अही फेन, तथा तेल के सयोग आदी से बनने वाला कृत्म विस, ये सभी परकार के विश्दूर हो जाते हैं, उनका कोई असर नहीं होता, इस प्रत्मी पर मारन, मोहन, आदी जितने भी अविचार जल के समन्द प्रकट होने वाले गण, उब्देश मातर से सिद्ध होने वाले नेमने कोटी के देवता, अपने जन्म के साथ प्रकट होने वाले देवता, कुल देवता, माला, डाकनी, शाकनी, अंतरिक्ष में विश्रण करने वाली अत्यंत बलवती, भ्यानक, डाकनिया, ग्रेब, भूत, पिचास, यक्ष, गंधर, राक्षस, ब्रह्म, राक्षस, पेताल, कुश्मांड और भैरवादी, अनिष्ट पारग देटा भी हिर्दय में कवच धारण की रहने पर उस मनुश को देखते ही भाव जाते हैं। कवचधारी पुरुष को राजा से समान वृद्धी प्राप्थ होती है। यह है कवच मनुश के तेज की वृद्धी करने वाला और उप्तम है। कवच का पारण करने वाला पुरुष, अपनी कुर्थी से विभूशित भूतल पर अपने सोयश के साथ साथ वृद्धियों को प्राप्थ करता है, जो पहले कवच का पार्ट करके उसके बाद शब्धती चंडी का पार्ट करता है, उसकी जब तक बन परवत और काननों से रही दिये, प्रिथमिर टिकी रहती है, तब तक यहाँ पुत्र पौत्र आदी संतान परमप्रा बनी रहती है। फिर दे का अर्गला सोत्र ओम चंडिका देवी को नमस्कार है मारकंडे जी कहते हैं जैंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा शमा शिवा धात्री स्वहा और स्वधा इन नामों से प्रसित जगतंबिके मिल तुम्हें मेरा नमस्कार है देवी चामुंडे तुम्हारी जय हो स सब में व्याद रहने वाली देवी तुम्हारी जय हो काल राती तुम्हें नमस्कार हो मदू और केटप को मारने वाली तथा भ्रमा जी को बर्दान देने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है तुम मुझे रूप दो जय दो और मेरे कांप्रोध आधिशत्रों का नाश करो महिशा सुर्क का नाश करने वाली तथ भक्तों को सुख देने वाली देवी तुम्हें नमस्कार है तुम रूप दो चये दो यश्टो और मेरे राधिशत्रों का नाश करू सबके द्वारव बंतित युगल चड़नों वाली तरह संपून सौभा के परदान करने वाली देवी तुम रूप दो चैदो यश्टो और मेरे काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो देवी तुमारे रूप और चड़नों में सरवदा मत तक जुगाते हैं उन्हें तुम रूप दो चैदो यश्टो और उनके काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो रूप दो चैदो यश्टो और मेरे काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो अमभी के देवतार असुर दोनों ही अपने माथे के मुकुट की मणियों को तुमारे चड़नों पर घिसते हैं तुम रूप दो चैदो यश्टो और मेरे काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो देवी अमभी के भगवान बिश्णो नित निरंतर भक्ति पुरवक तुम रूप दो चैदो यश्टो और काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो हिमाले कन्या बार्वती के पती महादेव जी के द्वारा परशंचित होने वाली परमेश्वरी तुम रूप दो चैदो यश्टो और मेरे काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो प्रशंड भुज दंडो वाली देवी तुम रूप दो चैदो यश्टो और काम प्रोध आधी शत्रों का नाश करो मन की इच्छा के नुसार चैनने वाली मनुहर पतनी परदान करो जो दुर्गम संसार सागर से तारने वाली तथा उत्तम कुल में उत्पन होई हो जो मनुश इस सोत्र का पार्ट करके शब्तशती रूपी महा सोत्र का पार्ट करता है वेश सब्तशती की जब संख्या से मिलने वाली श्रेश्ट फल्ट को प्राप्थ होता है साथिवा प्रचुर संपत्ती भी प्राप्थ कर लेता है और इस प्रकार अगला अरगला सोत्र समाफ्थ हुआ अथ कील गम ओम चंडिका देवी को नमशकार है मारकंडे जी कहते हैं विशुद ग्यान ही जिनका शरीर है तीनों वेध ही जिनके तीन दिव्वे नेत्रे हैं जो कल्यान प्राप्ति के हेतू हैं अथा अपने मस्तक पर अर्द चंडर का मुकुर धारन करते हैं उन भगवान शिपको नमशकार है मंत्रों का जो अभी कीलक है अर्थात मंत्रों की सिद्धे में बिग्न उत्पन करने वाले या शाप रूपी कीलक का जो निवारन करने वाला है उस शब्शती सोत्रों को समस्मूरुप से जानना चाहिए यद भी शब्शती के अत्रिक्त अन्य मंत्रों की जप में जो निरंतर लगा रहता है वह भी कल्यान का भागी होता है उससे भी उच्चाटन आधी कर्म सिद्ध होते हैं उन्हें अपने कारे की सिद्धी के लिए मंत्र और शब्शती के अन्य किसी साधन की उप्यों की अवशक्ता नहीं रहती बिना जब के ही उनके उच्चाटन आधी समस्त अभिचार कर्म सिद्ध हो जाते हैं इतना ही नहीं उनकी संपूर्ण अभिष्ट बस्दों भी सिद्ध हो जाती हैं लोगों के मन में ये शंका थी कि जब केवल शब्शती के उपासना से अध्वा शब्शती को छोड़कर अन्य मंत्रों की उपासना से भी समान रोप से जब कारे सिद्ध होते हैं तब इसमें सबसे स्रिष्ट कौन सा साधने लोगों की शंका को सामने रखकर भगवान शंकर ने अपने पास आए होजी क्यासों को समझाया कि ये शब्शती नामक संपूर्ण सोत्र ही सर्फश्ट एवम कल्यान में है तदंतर भगवती चंडिके के शब्शती नामक सोत्र क का निड़ने लिया उसे यधार्थ ही जानना चाहिए अन्यमंत्रों का जब करने वाला पूरिष भी यदी शब्शती के सोत्रत्व जब का अनुष्टान कर ले तो वे भी पूर्ण रूप से कल्यान का भागी होता है इसमें तनिक पिस संदे नहीं है जो साधक कृष्ण पक से कीलग वारा महादेव जी ने इस होते को कीलित कर रखा है जो पुर्वोक्त रीती से निश्किलन करके इस सद्शती का परते दिन सपस्ट उचारनी कुदबा करता है वे मनुस्स सिद्ध हो जाता है वही देवी का पार्चद होता है वही गंदर भी होता है सर्वत विचर रहने पर भी इस संसार में उसे कहीं भी भै नहीं रहता हुए अब मित्यों के बश्च में नहीं पढ़ता था दे त्यागने के अंतरक्त मोक्ष प्राप कर लेता है अताए कीलग कीलन को जानकर उसका परिहार करके इस शब्शती का पार्ट आरम करें जो ऐसा नहीं करता उस इस कल्यान में सोत्र का सदा जब करना चाहिए इस सोत्र का मंदिस्वर से पार्ट करने पर सुलक फल की प्राप्ति होती है और उचिस्वर का पार्ट करने पर पूर्ण फल की प्राप्ति होती है अत्या उचिस्वर से इसका पार्ट आरण करना चाहिए जिनके प्रसाद से एश्वर रिभोग आरोग संपती शत्रु नास तक परा मुक्ष की भी सिद्धी होती है उन कल्यान में जब दंबा की स्तुती मनिशक क्यों नहीं करते और इस प्रकार की लगपाट समाथ हुआ जैमातादी